सर्दियां आ गई हैं, ऐसे में अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो घर में आपको दही छाछ को लेकर काफ़ी सतर्क किया जाएगा। अरे ये ना खाना, वो ना खाना, ज़ुकाम हो जाएगा, बच्चे को प्रॉब्लम हो जाएगी, बहुत सारी ऐसी बातें। सच क्या है, इन दही छाछ से रिस्क क्या है, आपको उस रिस्क से बचना कैसे है और दही छाछ खाना ज़रूरी है तो कैसे खाएं, ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। Hello and welcome to YouTube mom channel. सर्दियों में जो ठंडी चीज़ें मानी जाती है, जैसे कि दही छाछ, कॉमनली इसको ठंडा माना जाता है, तो इसका सच क्या है, इसको प्रेगनेंसी में खाना है सर्दियों के दौरान, नहीं खाना है, इसके न्यूट्रिशनल बेनिफिट्स क्या हैं, इससे बच्चे को क्या लाभ मिलता है, वो सब कुछ आज हम सीखेंगे इस वीडियो में। वीडियो पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि डेली के अपडेट्स आपको मिलती जाएं। और ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि प्रेगनेंसी में डाइट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, दवाओं से ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाइट को माना जाता है। जैसा माँ खाती है वैसा ही बच्चा बनता है, तो हर अच्छी चीज़ माँ को खाने के लिए कही जाती है। लेकिन दही और छाछ से रिलेटेड समस्याएं क्या हो सकती हैं, आपको क्या रिस्क हो सकता है, आपको कैसे बचना है, कैसे खाना है, सीखते हैं। तो सबसे पहले बात करें कि क्या दही और छाछ ठंडे होते हैं, क्या इन्हें हमें ठंडे मौसम में नहीं खाना चाहिए, इसको खाने से क्या कोल्ड कफ हो जाएगा? तो बात करें अगर दही की और छाछ की, तो दोनों की तासीर अलग होती है। दही तासीर में गर्म होती है और छाछ तासीर में ठंडी होती है। क्या दही खाने से आपको कफ बन जाएगा, आपको जुकाम हो जाएगा? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सर्दियों में हमें पता नहीं चलता, काम करने में, कपड़े धोने में, घर के काम करने में एक्सपोजर हो जाता है, हमें ठंड लग जाती है और हमें जुकाम लगता है और हम ब्लेम करते हैं दही और छाछ को। दही और छाछ खाने से जुकाम नहीं होता जब तक आप उसको फ्रेश खा रहे हैं और सही तरीके से खा रहे हैं। दही और छाछ दोनों ही चीज़ें रात को खाना मना है, आप रात को ना खाएं क्योंकि इससे जो प्रेगनेंसी में एसिड बनता है पेट में वो और ज़्यादा बनेगा और आप एसिडिटी से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगी। तो दही छाछ का सेवन आप दिन में कर सकती हैं। क्या किन्हीं कंडीशन में दही छाछ कंज्यूम करना बंद कर देना चाहिए? ऐसी सलाह बहुत ही स्पेसिफिक कंडीशन में दी जाती है, ये हर किसी के लिए नहीं, even most of pregnant mommies के लिए नहीं है। वो दही छाछ दोनों कंज्यूम कर सकती हैं। दही और छाछ कंज्यूम करने से क्या मेरे बच्चे के विकास पर प्रभाव पड़ेगा? जी हाँ, बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि दही और छाछ के अंदर कैल्शियम भी है, प्रोटीन भी है और हाँ, गट को अच्छा रखने के लिए प्रोबायोटिक्स भी हैं। तो इसका लाभ आपके बच्चे को भी मिलेगा। इस पर भी बहुत गहन स्टडीज़ भी हैं जो कि कई बार मैं आपके साथ साझा करती रही हूँ। तो दही खाना प्रेगनेंसी में बहुत फ़ायदेमंद है। हल्की भूख में दही में किशमिश मिलाकर कुछ भिगोए हुए ड्राई फ्रूट्स मिलाकर आप कंज्यूम कर सकती हैं दिन के समय में। प्रेगनेंसी में गट हेल्थ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए दही को खाना आप स्किप ना करें, दही कंज्यूम कर सकती हैं, लेकिन दही फैटी नहीं होनी चाहिए। अदरवाइज़ आप दही खाएंगे लेकिन उसके बाद पेट में आपको भारीपन लगेगा। क्या आपको ऐसा लगता है? कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपकी कंडीशन क्या होती है। अगर दही खाने के बाद पेट भारी होता है तो दही का फैट निकाल कर छाछ बनाकर आप लीजिए, या दही की मात्रा कम कीजिए, या लो फैट के दूध से, गाय के दूध से, अगर आप अभी तक भैंस के दूध की दही खा रहे थे और भारीपन हो रहा है तब काउ मिल्क यूज़ कीजिए, उसकी दही आप कंज्यूम कर सकती हैं। और फिर भी दही खाने से समस्या है तब आपको छाछ लेना चाहिए। इसमें प्रोटीन बहुत अच्छा होता है, डाइजेस्टेबल हो जाता है चर्निंग से, और ये प्रेगनेंसी में माँ और बच्चे के सही तरीके से वेट गेन में हेल्प करता है। दही और छाछ दोनों अच्छे हैं, रात को नहीं खाना है, फ्रेश ही कंज्यूम करना है। दही में कभी भी आपको शक्कर नहीं डालनी चाहिए, आप प्लेन दही खा सकते हो। प्रेगनेंसी में सुबह नाश्ते में उठकर दही में भिगोए हुए पोहे, दही में भिगोए हुए ओट्स या रात की बची हुई रोटी को मैश करके खाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। Try this and enjoy.